है लिजिए आउठी पहुन लिजिए का मुंगा पतल है तो नमस्कार मित्रू स्वागत है आप सभी का बसंत बियार में जैसा कि आप लोग ये हमारा तीसरा वीडियो है फलहारी बबा के साथ जैसा कि आप लोग पहले देख चुके हैं कि ये एक गमछा में आग लगा दे रहे हैं और कहीं हाथ से कोई पथर हो गएरे मंगा दे रहे हैं यानि मुंगा हो गएरे और उस वीडियो पे बहुत ज्यादे कमेंट आए हुए हैं कि नहीं ये इस तरह से है तो फासफोरस से आग लगाया जा रहा है तो आप आप सभी के जो भी कमेंट है उन सभी का जबाब जो है हम बाबा से लेने के लिए यहां पे आए हुए हैं तो अब बाबाजी सबसे पहले मांपका स्व्वागत है जो आप आग लगा देते हैं तो कुछ लोगों का इस तरह का कहना है कि आप उसमें फास्फोरास उगयरे जैसा कुछाता है जिसको आप्रहकर उसमें आग लागा ज़ें अदिए मैं तो जनम से आज ले पासपोरस के नाम भी नहीं सुना हूं आपके मुँझे मैं नाम सुन रहा हूं मैं माचीस देखा हूं लकड़ी से घीशते हुए आकको निकलता हूँ देखा हूं जग में पर निकालते हैं लुट को नहीं सकता है नहीं चाहिए तो हमको कहां मिलेगा साधु को कहां दे सकते हैं यानि आप अपने सिद्धी के अधार से आप लागा देने अगनी पुरान उहां धरा वह अगनी पुरान होगा दें अगनी पुरान है उद्धी यह देखिए अगनी पुरान है इसको आप नाम से नहीं है कोई लबेद नहीं है इसमें अगनी पुरान में हम पढ़कर कुछ मंत्र को सीधी की हैं इसमें हर तरह से मंत्र का उचाड़न करते हुए भगवान की जो है इसमें किरपा है चलिए हम अपने दर्शकों से कहना चाहेंगे कि आप लोग इस वीडियो को देखें अगर मन लिजे कि आपकी इसमियास्था हो तो हो नहीं तो कुछी भी तरह कई अमर्यादित कमेंट का आप लोग यूज न करें अमर्यादित भासा में आप लोग कमेंट न करें क्योंकि इससे आपके संसकार मालूम पड़ता है जो जीस तरह का होता है उसी तरह का कमेंट करेगा उसी तरह का बोलेगा तो आप अपने संसकार को कतई नीचे न गिरने दे और जैसा भी होता है आपका अगर मन लिजे कि इसम लोग बैठे हुए हैं आपके पास आते हैं और कुछ बाल लिजे कि आप उनको तंत्रमंत्र सक्ति द्वारा है हम यह भी बता देना चाहते हैं कि दो हाजार पचीस तक बाबा का दावा है कि यह पानी पे चलने लगेंगे यान सिध्धी और सक्ति के द्वारा यह सिध्धी द्वारा सक्ति प्राप्त करेंगे और उसके आधार पे यह पानी पे चलने लगेंगे सत्य है बाबा जी मैं सिध्धी साधना अभी सावन में अपन साधना सिधी करता हूं इसलिए साधना कर रहा हूं अपना कर्म कर रहा हूं फल तो देने वाले भगवान है परमात्मा है मेरे जो भी कमेड कर रहा है आपके चैनल द्वारा बसंद बिहार द्वारा कमेड कर रहा है मैं उन भायू को मैं नमस्कार कर रहा हूं उन भायू को मैं समें चोटब करने का कि आदत नहीं किम्हान राम के थे ठीए थे किया थे थे तो अगर मेरा आचाई को ले लीजिए और बुराई को मेरा यही छोड़ दीजिए और असीरबाद में देता हूँ परसाद देता हूँ और लोग रोते हुए आते हैं होस्ते हुए जाते हैं अभी एक भगत आये थे गुजरात से चल करा हम्दाबास से आपके चैनल के माधियम से हैं उनको बहुत है उना में दर्वा कॉमर में दर था वो बेट पर लेट कर आय दो दिन के बाद चलने लगा अपने आप गया है भाहर गया है घर चला गया जी तो मुझे एही चाहिए कि मेरे असिरबाद मेरे बाद निसुल्क से वा लोग को और पैसा भी बाबा लेते हैं अब हम से फोन भी करते हैं देखिए भाईया फीश को कर नहीं लिया जाता है भ कोई पैसा का बात नहीं है संद भीकता नहीं है अब एक चैनल माधम से चैनल पटना मालम के फोन किये थे कि आपको 25 रुप्या देंगे आए घर को माने घर को जो है मंतर द्वारा धासा दीजिए एक कमेर वाला बोले थे हैं आप एक कोड़ रुप्या दो पचीस टोड़ को दीजिए गानु कर सकते हं बीर कभिया नहीं दखाएगा जीनको एकसापने घर कता है नियों जगह पर दिखाएंगे फ्रश्ट इस लिए हम ने मांका पुजेड़ी हैं मांका शवक हैं अ यहां देदी पर खाना रहते हैं एक गड़ पर नोग धिनों राहते हैं और आज भी Нःकाते हैं मेरा नाम फलहरी बबावा है जीरा सीवान थाना मायरवा पोस्ट मायरवा इस्टेशन से एक किलुमीटर दूरी नौका टोला सी आहिपुल चंदों दास नेगर मेरा आश्रम है ठीक है यह मेरा आश्रम है अभीन आपको अंडमा एथी जाना है थाइलेंड जाना थाइलेंड म मानिकोबात जाएंगे तो अपने विहार में हम आएंगे जी वह बाएंगे क्यीश्चाइनल और जुभी चैनल कमाद्यास और मोबाइल से दूख दूर कर दीजिए अगर मोबाइल से दूख दूर करना हो जाए तो डंकदरी काहे लिए बैठेगा उसके लिए मेरे पास आएंगे माच से सिर्फ बाद लेंगे माँ के मंदिल में मुड़ी पठोगेंगे सर पठोगेंगे उस मा का अगर बती धूप जालाएंगे पचास लाग पचीस लाग के १ूंट सायके लेते हैं नुट अज़्यु आजान के लेता है इसलिए माह के पास आये तो कोहीं भी मंदिल में पहले पूजा कीजिए पहले पाठ कीजिए इसके बाद भगवान से अपने बाप देख रहे हैं कि क्या देना नहीं देख बाबा जी एक बार आप हमको यह से ही मांगा कर एक पथर दिये थे जिसको मुंगा आप बोल रहा है थे उसमें भी बहुत से का कॉमेंट इस परकार का है कि आप उंगली में उससे छुपा कर रखे तो इस ते आप क्या कहें देख रहे हैं अगर मैं कुछ दे रहा हूं अगर नीटी भी दे रहा हूं तो परसाथ के सुरूप में आपको दे रहा हूं अगर लेने के एक्षा है तो मेरे पास आईए मैं बलाने किसी की नहीं जाता हूं नहीं लेने के एक्षा कमेट करने के इक्षा है अब कर रहा हूं आप इसी तरह खुशी मगल रहे जहां रहे तहां बढ़िया रहे और आप घर रहे सुखी सरी कमेट मत करिए मैं कमेट करने वाला बेक्ती नहीं हूं मैं अभीन आपके छोटा भाई हूं छोटा पुत्र हूं आएक माका दास हूं हिंदुस्तानी हूं मैं चलिए अब लास्ट में एक बात पूछ लेते हैं कि जो डायन होते हैं भूत होते हैं वैताल होते हैं क्या इस तरह की कोई सकतिया होती है जी रामचरी समानस में लिखा है कि तूलसी दास जो पत्रिनी उनको खेत दी तो तूलसीदास गए थे तो बनारस में एक लोटा पानी लेट मगो में तूल रहे हो तूलसी दास बोलेट में परेथ हो तो बोला कि मेरे सामने परगट का मरते हैं आत्मात्या से मरते हैं जो आकाल मिर्टु तो इतिहास के मैं कह रहा हूं लभेद के नहीं कह रहा हूं तो बेगती जो है उनको पानी तक नहीं मिलता है तुल्षिदाद मुझे आधा लुटा पानी दे रहे हैं पिलाने के लिए मैं आपके भगती सिखू सुपरसंद मांगो क्या मांग रहे हो वहीं बोले कि मुझे भगवान से दर्शन करा दीजिए तो चीतर कुट पर भगवान जाएगा खाना उल्टी हो जाएगा नहीं पचेगा उसको लोग भी बोलते हैं एक जो है घर में जो है एक बाहर में जो इसे मंत्र चाम की दिया हाड के बती टोना सीको मंत्र है यह तोनमत मंत्र पढ़के लोग कुछ लोग डाइन सिखती है मरगट में मस्तान में अपना ल जो भी यह कुछ दिखाए है या कभी आग लागाना हुआ या फिर कभी मान लिजे कि पथरों गरे मंगाना हुआ तो अभी यह बोल रहा है कि सावन में ऐसा हम कुछ नहीं करेंगे जिनको देखना है सामने आकर देखें चलिए मित्रो आप लोग कमेंट बक्स में कमेंट जरूर किजिएगा कि यह वीडियो आप लोग को कैसा लगा और बाबा का जो नंबर है मैं इसमें डिस्प्ले करा दूंगा आप वहां से ले सकते हैं और इनसे जब भी आपको मिलना ह तो यह आता पता भी उसमें बता चुके हैं तो आप यहां पर आ सकते हैं आपके जो भी मलीजे की कॉस्ट होंगे दूख होंगे वह इन्हें जो बाबा है उन्हें दूर करने की कोशिस करेंगे अपने सिध्धी द्वारा अपने भक्ती द्वारा तो चलिए हम फिर मिलते है